मैं Pooja Vora Global Teachers Academy से आपके साथ DBMS database management system UGC NET की एक यूनिट आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। DBMS क्या है, DBMS के फंक्शंस क्या हैं, DBMS की नीड क्यों है हम लोगों को, थोड़ी सी थ्योरी को पढ़िए। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट DBMS पढ़ने से पहले RDBMS, DBMS दोनों में डिफरेंस, उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए प्राइमरी की, कैंडिडेट की, सुपर की, इन कीज में डिफरेंस क्या है, फॉरेन कीज, कौन सी की कब दूसरे में कन्वर्ट हो सकती है, किस की की डेफिनेशन क्या है, कौन सी की नल हो सकती है, रिडंडेंट हो सकती है, इन वर्ड्स को क्लियर कीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है थ्रू आउट द RDBMS। अगर आपको प्राइमरी की ही नहीं पता है तो आगे चल के आप नॉर्मलाइजेशन, ज्वाइनिंग कोई भी ऑपरेशन नहीं कर पाएंगे। और बहुत टाइम से ईयर 2019 से जो हमारे पेपर का पैटर्न रहा है, जनरली वो कुछ इस तरह से रहा है कि हम लोगों को पांच क्वेश्चंस दे दिए गए हैं एक ही पार्ट पर और हमें वो क्वेश्चंस बनाने हैं, वहीं से वो हमसे कीज पूछ रहा है, वहीं से वो हमसे नॉर्मलाइजेशन कह रहा है या फिर वहीं से वो हमसे ज्वाइनिंग कह रहा है। तो एक ही के साथ पांच जुड़े हुए हैं, तो इसका मतलब मेरा जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। तो अगर आप कीज क्लियर कर लेते हैं तब आप जाकर normalisation one N F, two N F, three N F, four N F, B C N F बीच में आएगा। और आज अभी तो फाइव और सिक्स तक भी हम लोग जाते हैं, तो वन से लेकर सिक्स एन एफ तक आपको क्लियर रखना है। एक टेबल दूसरे में कब कहलाया जाता है, हर एक की कंडीशन क्या है, ये आपको सारे नॉर्मलाइजेशन फॉर्म में क्लैरिटी रखनी है। अगर नहीं रखेंगे तो पेपर का शायद आपके पांच क्वेश्चन इकट्ठे जाएंगे, क्योंकि पांचों एक दूसरे से इंटरकनेक्ट करके दे रहे हैं। जब पांच क्वेश्चन एक दूसरे से इंटरकनेक्ट दे रहे हैं तो इसका मतलब प्लस भी है कि अगर किसी का ये मेरा नॉर्मलाइजेशन अच्छा है, मैं पांचों क्वेश्चंस निकाल कर जाऊंगी, या फिर मेरा ज्वाइन वाला पार्ट जो है मुझे ऑपरेटर्स क्लियर है, इसके नेचुरल ज्वाइन क्या है, सेल्फ ज्वाइन क्या है, मेरे को बिल्कुल अच्छे से पता है, तो मैं पांचों निकाल लूंगी। लेकिन उस बच्चे के लिए डिसएडवांटेजेस भी हो सकता है जिसने नॉर्मलाइजेशन नहीं समझा, तो उसके लिए तो पांचों के पांचों क्वेश्चंस गए, यानी वो अपने दस मार्क्स पहले ही छोड़कर जा रहा है। तो इसका मतलब अपनी कीज को स्ट्रॉन्ग कीजिए, नॉर्मलाइजेशन, ज्वाइन ऑपरेटर्स वगैरह इनको स्ट्रॉन्ग कीजिए। इसके अलावा कॉन्करेंसी कंट्रोल, उसके प्रोटोकॉल्स, यहाँ भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस पार्ट को इस तरह से पढ़ते हुए, लेकिन पूरी की पूरी कॉन्सेप्ट नॉलेज के साथ इसको पढ़िए, तभी आपके क्वेश्चंस क्लियर होंगे। Thank you.